Top 5 best vlogging smartphone under 70,000 तो भाई अगर आपका बज़र सतर जार है, सतर जार के बज़र में आप एक vlogging smartphone लेना जाते हो तो भाई मैं आपको कहना चाहता हूँ आपका जो decision है वो बहुत जादा सही है सतर जार के बज़र में आपको किसी camera में 8K option नहीं मिलता लेकिन जो मैं smartphone बताऊँ करना हूँ आपको 8K option भी देखने को मिलने वाला है जाठी में आपको 4K option भी मिलने वाला है तो यार वीडियो को पूरा देखना इसके बड़ मत करना स्टार्ड करते हैं वीडियो लेकिन वीडियो स्टार्ड करने से पहले यार मेरा intro तो मेरी नामें रभीन टॉब्विन से अपका बहुत बहुत वागते हैं तो यार्ण पर चैना जातो हूं आपको एक stylish design मिल जाता है plus इसके color वगारा आप बहुत प्यारे देखने को मिल जाते है plus भाई आपको processor भी बहुत तगड़ा मिल जाता है अगर आपने hardcore gaming करने है मतलब अगर आपने high graphic पर gaming करने है आप easily normally कर सकते हो plus भाई अगर आपने vlogging करने है उसके सासाथ आपको camera के related smartphone चाहिए तो भी आपके लिए best deal हो सकता है Samsung Galaxy S20 Plus because आपको 8K video option मिल जाता है back camera में front camera में आपको 4K option मिल जाता है जो कि बहुत तगड़ा होने वाल है अगर आपने cinema शूट करना vlogging करने है travel vlogging करने है release बनाते हो tik-tok बनाते हो आपके लिए perfect deal हो सकता है plus भाई अगर आपने call of duty होगे या PUBG बगरा होगी high graphic पर अगर आप खेलना च सकते हो plus आपको एक नौन चानी smartphone मिल जाता है इंड इसका budget भी बहुत ज्यादा सही है आपको 50,000 से लेके आपको 60,000 के budget में Samsung Galaxy S20 plus easily normie मिल जागा plus इसका price और भी कम होने बाला because Samsung Galaxy S21 नया launch हो गया तो इसका price 100% मैं शौर हूँ इसका price कम होने ही बाला है तो यार आपके लिए अगर आपको Samsung का ही smartphone चाहिए ठीक है प्लस इसके design color बगार भी सच में मुझे तो यार इसका look बहुत पसंद है अभी बात करते है इसके main specification की मैं आपको deeply थोड़ा सा बता देता हूँ तो यार display की बातों को 6.7 inch dynamic AMOLED display मिल जाते है आप processor की बातों का Xnox 990 देखने को मिल जाग है storage की बात करूँ आपको 8GB RAM मिल जाते है प्लस वांटो डेज भी storage बैंटरी की बातों को 4500ms की बैंटरी मिल जाते है प्लस fast charging वारा भी आपको सब कुछ देखने को मिल जागा camera की बातों को 50,000 से लेके 60,000 के बज़र में मिल जाते है तो बही अगर आपनी जाना Samsung Galaxy S20 Plus के और ये smartphone भी आपके लिए perfect deal हो सकता है अभी आगे बात करते है number 4 की number 4 की बात करूए number 4 पर मैंने रखा iPhone 11 को तो तो यार अगर मैं इस smartphone की बात करूँ न इसका भी design आपको बहुत stylish मिल जादे है इसके color बहुत प्यार आते है प्लस इसका processor बहुत अगड़ा है यार आपको A30 Bownic chipset देखने को मिल जादे है जो की 7 nanometer technology के साथ बेस जागर आपन camera में 4K option मिल जाता, front camera में पर 4K option मिल जाता है जो की इस smartphone का plus point आ जाता है बट इसके minus point की भी बात कर लेता है अभी इसके minus point की बात करूए इसकी minus point सिर्फ इसकी battery देखने को मिल जाता है जो की सच्छी में जल्दी खतम हो जागी अगर आपने high graphic पे gaming करने है जब अगर आपन cinematic दुबहरा shoot करना ठीक है तो इसकी battery थोड़ी से कम मिल जाते है वैसे overall देखा जाए ये smartphone आपको पूरा loaded मिल जाता अगर आपने long time बेट स्मार्टफून को रखना है आप easily normally रख सकते हूं में आपको main specification बता देता हूं deeply ठीक है तो या display की बातों को 6.1 inch liquid container display मिल जाते है पो processor की बातों को 830 bond chipset मिल जाता है storage की बातों को 4GB RAM मिल जाते है प्लस तीन देखने को मिलता है 64GB storage 128GB storage 256GB storage जो भी आपके बचर में सैट बैठता है जतनी आपको storage चाहिए आप उसके और जा सकते हो battery की बातों को 3110ms की battery मिल जाते है wireless charging support करता है camera की बात करूं आपको dual camera मिल जाता 24GB valid है 4500,000 मिल जाता है जो 128GB valid है वह आपको 58000 dzv pregunta मिल जैका 256GB 動画 मतलो 66000 ए छोड़ा अपर देखने को मिल जाता है तो आपने देख लेना जो भी आपको budह चाहिए जो भी storage चाहिए जो भी स्टोरिघ को ज्या सकते हो अब यह आगे बात करते हैं नंबर 3 की बात करूए है नंबर 3 पर मैंने रखा M11 को तो इसलब से पहले मैं आपको बताना जाता हूँ कि यह स्मार्टफून नया लाउंच हुआ ठीक है एक वीक भी नहीं हुआ इसको लाउंच हो ठीक है तो भाई अगर आपने स्मार्टफून अब इस स्मार्टफून की और भी जा सकते हैं अभी बात करते हैं स्मार्टफून की खासियत की खासियत इसका प्रसास तर देखने को मिल जाता है जो कि आपको Smartwagon 8 त्रिपल 8 देखने को मिलता है जो कि 5-9 टेकनालोजी के साथ बेस जा अगर आपने हाई ग्राफिक पर गे जो कि थोड़ा सा मानेस प्रॉइंट हो जाता है लेकिन देखा देखा देए इसके प्रॉइसर को तो बहुत तग्रा स्टाली सी design मिल जाता है प्लस यह blue color में बहुत suit करता है मैं main specification आपको बता देता हूं तो यह डिस्प्ले की बातों को 6.81 इंच एमुलेट डिस्प्ले मिल जाती है जो की 120 रिफ्रेश्ट के साथ आती है तो यह 120 रिफ्रेश्ट सच में मैंटर करता है ठीक है पर सैसर की बातों को स्नाफडगें ट्रिफ्ल एट देखने को मिल जाता है जो की फार्वन अन्मेटर टेकनोलोजी के साथ बेस्टाइश्ट की बात करूं यह दो वेड़ में देखने को मिलेगा 8GB 12GB जो भी लेना चाहते है आप ले सकते हो बैंटरी की बात करूं आपको 4600 mh की बैंटरी मिल जात है तो यार में स्पेस्फिकेशन में आपको MI 11 के भी बता दी है अगर आपने स्मार्टफोन क्या हो जाना है आप इस स्मार्टफोन के और भी जा सकते हो लेकिन जो मैं आगे फून बता हूं को इससे भी फूरे लोडड़ होने बाले हैं अब यारी बात करते हैं नंबर टू पर मैंने रखा आइफून 12 मेनी को तो यार अगर आपको एक हैंडी स्मार्टफोन चाहिए आपके लिए बहुत सही होने वाले प्लस इसका कैमरा बहुत रगड़ा स्टार्ली से डिजान मिल जाता है कलर बहुत प्यार है प्लस इसका परसेसर उससे भी तगड़ा है अपको एक चिपसेट देखने को मिल जाता है जो कि 5.9 टेकनोलोजी के साथ बीस जागर आपको गेमिंग के लिए चाहिए आपके लिए भी पोफ़ेर डील हो जाकता है इसके मानेस पांट की भी मैं आपके साथ जो है सीधी बात करता हूं ठीक है मानेस पांट सिर्फ इसकी बैंट 4-inch support display मिल जाती है जो की OLED डिस्प्लेय परसाइसर की बात करूं आपको A40 bonning chipset देखते हो मिल जाता है storage की बात करूं तीन वीड़ में आता है जो भी लेना जाते हो आप ले सकते हो बैंटरी की बात करूं आपको 227ms की बैंटरी मिल जाते है प्लस 20 वार्का फार्चार 12 mini game आपको repeat कर देना जाता हूं भी अगर आपको एक handy smartphone चाहिए तब आपके लिए best deal हो सकते है ठीक है अभी आगे बात करते है number one की number one की बात करूई है number one पर मैंने रखा है तूस 7 pro को अगर इस smartphone की खासेद की बात करूं तो खासेद इसका camera वही देखती हो मिलता ठीक है back camera म अगरे में आपको 8K video option मिल जाता है front camera में भी आपको 8K video option मिल जाता विकर आपको एक flip camera मिल जाता है design इसका design या color वगर आप बहुत प्यार है plus अगर आपको gaming के लिए smartphone चाहिए तब भी best अगर आपको camera के according smartphone चाहिए तब भी best आपके लिए होने चाला होने वाला है ठीक है आ डिस्प्ले की बातों को 6.67H Super AMOLED डिस्प्ले मिल जाती है जो की 90 refresh rate के साथ आती है पर प्रसाइसर की बातों को snapdragon 865 plus देखने को मिल जाता है जो की सच में बहुत अगर आपने high graphic पे gaming करनी है आप easily normally कर सोगोगे storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाती है प्लस 256GB बैंटरी की ब देखने को मिल जाता है तो यहाल में स्पेश्फिकेशन में आपको बता दिया अपको स्मार्टफन पूरे लोडिन मिल जाता है लेकिन अगर देखा जाए अगर आपको कहना जातों आपको जाना चाहिए Asus Zenfone 7 Pro के साथ बिकरज आपको 8GB वीडियो अप्शिन मिल जाना बैक कैमरे में एंड फ्रेंट कैमरे में वो सच में मैटर करता है उसके बाद Asus Zenfone 7 Pro का कंपेर जाना आपको iPhone 11 Pro Max के साथ और iPhone 12 Pro Max के साथ देखने को मिलेगा जो कि सच में मैटर करता है अगर आप मेरे पर यकीन नहीं करते कोई ब्रावलमी नहीं अभी यूट्यूब पर सर्च और कर सकते आपको बहुत वीडियो देखने को मिल जागी प्लस अगर दोस्तों के भी दोस्तों को बेतना उनको भी गया दना कि चान को करते सब्सक्राब वीडियो करते लाइक करें इंस्ताग्राम पर कलें फॉलो लिंक वगर आई यह आपको डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में देखने को मिल जागा उसको चारू करें तो भी मिलते है नाक्स प्रिव देखने में विलिग जाग तेंक यू